है आप सभी का अपने इस online YouTube channel advance learning institute में। और आप सभी को मैं दो बातें बताना चाहता हूँ, एक अच्छी और एक बुरी। तो पहले आप लोग सुनिए अच्छी बात। अच्छी बात ये है कि संविदा जो शिक्षक भर्ती है, उच्च माध्यमिक शिक्षक, कौन सा? उच्च माध्यमिक शिक्षक जिसे आप लेक्चरर के नाम से जानते हैं, वो वैकेंसी आ चुकी है 2023 की, ठीक है। इससे पहले आया था 2018 में, अब आई है 2023 में, पाँच साल बाद ये वैकेंसी उच्च माध्यमिक शिक्षक की आई है। ये तो हुई अच्छी बात। दूसरी अच्छी बुरी बात ये है कि अब भैया इसमें दो पेपर हुआ करेंगे। एक प्री की तरह आपको क्वालिफाइंग पेपर होगा, जो क्वालिफाई करेगा उसको दूसरा पेपर होगा, उसके बाद ही उसको सिलेक्शन मिलेगा। तो बात समझ में आ गई कि नहीं? अब आपके दो पेपर हुआ करेंगे। पहले जैसे क्या होता था, एक ही पेपर होता था, उसमें जो क्वालिफाई करता था उसको क्या करना होता था, ज्वाइनिंग मिलती थी मेरिट के हिसाब से, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि बारह एक तेईस से एग्ज़ाम फॉर्म आपका डलना चालू हो जाएगा और सत्ताईस एक इसकी लास्ट डेट होगी। सुधार करना है एक फरवरी तक हो सकता है। पाँच सौ रुपये सभी के लिए इसमें लगेगा। जो अन्य अनुसूचित जाति हैं, जनजाति हैं, पिछड़ा वर्ग है, निःशक्त जन हैं, उनके लिए ढाई सौ रहेगा, अनारक्षित के लिए रहेगा पाँच सौ रुपये, ठीक है। दो पाली में इसका पेपर होगा, एक होगा नौ से साढ़े ग्यारह और एक होगा दो से साढ़े चार, ठीक है। तो ढाई घंटे का पेपर होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। अच्छा, इसमें एक और परिवर्तन किया गया है, वो मैं आपको आगे दिखाता हूँ वो परिवर्तन है क्या, ठीक है। तो सबसे पहली बात मैं आपको बता दूँ, इसमें जो क्वालिफाइंग है उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए वो है पचास परसेंट, मतलब आपका पचहत्तर नंबर, पचहत्तर नंबर क्वालिफाइंग किसके लिए रहेगा? अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांगजन और आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए, ठीक है। और साठ परसेंट रहेगा अनारक्षित वर्ग के लिए क्वालिफाइंग मार्क, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और इसमें क्या इन्फॉर्मेशन है। हाँ भैया, सबसे महत्वपूर्ण बात तो कर लेते हैं वेतन की। वेतन मतलब सैलरी, मतलब छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये इसका बेसिक होता है और इस बेसिक का इस समय अड़तीस परसेंट चल रहा है क्या महँगाई भत्ता, तो लगभग छियालीस हज़ार के आसपास ये सैलरी बनेगी। छियालीस हज़ार में आपको जो है सत्तर परसेंट, पहले साल सत्तर परसेंट मिलेगा, दूसरे साल अस्सी परसेंट मिलेगा और तीसरे साल इसका नब्बे परसेंट सैलरी मिलेगी, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इसका आप सत्तर अस्सी परसेंट निकाल लीजिएगा, ठीक है। जितना भी होता होगा इकतीस बत्तीस हज़ार रुपये आएगा, ठीक है। दूसरे साल हो जाएगा अस्सी परसेंट, ठीक है। और आगे इसमें क्या इन्फॉर्मेशन है भैया, ये कुछ छूट वगैरह हैं जो दिव्यांगजन हैं उनके लिए, ठीक है। इसमें अभी आ, बात नहीं करते हैं और बाकी आगे बात करते हैं और इसमें क्या क्या है चीज़ें समझते हैं। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है क्योंकि सिलेबस अब चेंज हुआ है और सिलेबस चेंज हुआ है मतलब आप लोग को जानने वाली बात है कि भैया इस बार एग्ज़ाम में आपके पेपर में कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं, उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ बहुत ही जल्द। ये आ गई बात आपकी ये तो वही इन्फॉर्मेशन है, बस ये ध्यान दे लीजिए। यहाँ पे डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा। डेढ़ सौ नंबर का पेपर में क्या क्या आएगा वो मैं आपको आगे बता देता हूँ। देखिए सेंटर कितने हैं टोटल एमपी में सत्रह सेंटर हैं, जिसमें आपका बालाघाट, जबलपुर, रीवा, ठीक है, ये सब सेंटर हैं। मतलब इस बार रीवा भी है, पिछली बार रीवा नहीं था सेंटर में, ठीक है। रीवा वाले स्टूडेंट को सीधी एग्जाम देने जाना पड़ा था। हाँ देखिए इसमें देखिए दो पेपर होंगे। दो पेपर में आपका जो पहला वाला पेपर होगा उसका जो सिलेबस है उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आएँगे, तो भैया उसमें हिंदी के आठ क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश के पाँच क्वेश्चन होंगे, सामान्य ज्ञान, समसामयिकी घटना, तार्किक और आंकिक योग्यता मतलब सात क्वेश्चन होंगे, और शिक्षा शास्त्र मतलब पैडागॉजी से आपके दस क्वेश्चन होंगे। कुल मिला के ये जो हुआ आपका तीस क्वेश्चन तीस मार्क का हुआ। पहले ये सेक्शन पचास नंबर का होता था, अब इसको घटा के कितना कर दिया है, तीस नंबर कर दिया गया है, ठीक है। पहले सब्जेक्ट कितना होता था, सौ नंबर का होता, अब सब्जेक्ट कितना हो गया, अब हो गया एक सौ बीस नंबर का, मतलब बीस अंक इसमें अब बढ़ गए हैं, ठीक है। हर जितने सोलह सब्जेक्ट हैं सबका अलग-अलग पेपर होगा, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। सिलेबस ध्यान दीजिए, जो तीस नंबर का सिलेबस है वो सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन होगा, सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन होगा। मतलब जैसे मान लीजिए जो से हिंदी से है, इंग्लिश से है, साइंस से है, फिजिक्स से है, केमिस्ट्री से है, जो जिस सब्जेक्ट से सबको ये तीस नंबर वाला पेपर देना पड़ेगा, ये कंपलसरी होता है। और एक सौ बीस नंबर वाला पेपर जो होगा वो आपका सब्जेक्ट वाइज होगा, जो आप सब्जेक्ट लेंगे, ठीक है। अब जैसे समान हिंदी है, समान हिंदी में क्या क्या आएगा भैया, विलोम शब्द आएँगे, शब्दावली आएगा, व्याकरण, समानार्थी शब्द, वाक्यों का अनुवाद, रिक्त स्थान की पूर्ति, त्रुटि का पता लगाना, परिच्छेद, वाक्यांश, मुहावरे, बहुवचन, ये आपका क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इंग्लिश में क्या आएगा, इंग्लिश में भैया आएगा, देखिए इसको इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके सब वीडियो मैंने बना रखे हैं, टेंस बना रखा है, वॉइस बना रखा है, वर्ब बना रखा है, सब्जेक्ट एग्रीमेंट, आर्टिकल, कन्फ्रेंशन, जो आपका कॉन्फ्रेंशन होता है, पैसेज होता है, filling the blanks, adverb, error correction, sentence rearrangement, unseen passage, vocabulary, antonym, synonyms, grammar, grammar जितना भी है, ईडियम एंड फ्रेजेस, एवरीथिंग मैंने आपका पूरा सिलेबस बना के रखा है। पूरा वीडियो अपलोड है यूट्यूब में, आप जाके देखिए, पढ़िए और अपनी जानकारी को बढ़ाइए और इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई कीजिए, ठीक है। सामान्य ज्ञान में भैया क्या क्या आने वाला है ये देख लीजिए। तो समसामयिकी घटना जो होंगी वो सब आ जाएँगी, भारत का इतिहास, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, मतलब जितना ऑल ओवर जितना आप जानते होंगे सब इसमें आ जाएगा, ठीक है। और ये आपका आगे तार्किक योग्यता इसी में रहेगा, ठीक है। तार्किक योग्यता के भी सभी टॉपिक यहाँ पे दिए हुए हैं। चलिए पेडागॉजी, पेडागॉजी में कुछ वीडियो बने हुए हैं, कुछ वीडियो शीघ्र ही मैं बना के आप लोग को बताऊंगा, ठीक है। पेडागॉजी में आपकी यह पाठचर्या हो गई, अर्थ सिद्धांत, पाठचर्या, संगठन के प्रकार, दृष्टिकोण, अनुदेशन योजना, वार्षिक योजना, इकाई योजना, पाठ योजना, सब इनके वीडियो मैं आपको जल्द ही उपलब्ध करा दूँगा। समावेशी शिक्षा, ये सब के वीडियो आपके सब यूट्यूब में उपलब्ध होंगे और मैं जल्दी ही आपका ये कोर्स स्टार्ट करूँगा। प्रतिदिन दो तीन वीडियो आपके लिए इसके आएँगे, ठीक है। एजुकेशनल पेडागोजी, ये इंग्लिश मीडियम का है स्टूडेंट का। अब 120 नंबर वाला देखते हैं। मेरा सब्जेक्ट है English Grammar और इंग्लिश लिटरेचर, तो मैं उसी की बात करने वाला हूँ, ठीक है, पूरे इसमें। तो उसके बाद आगे कुछ इन्फॉर्मेशन, उसके बाद अपन लोग वीडियो का एंड करेंगे और जल्द ही कोर्स स्टार्ट करेंगे। देखिए जो 30 नंबर वाला क्वेश्चन है ना, 30 नंबर वाला जो पेपर जो कॉमन रहेगा उसके सब चीज़ के एक एक वीडियो आएँगे, ठीक है। मतलब पूरा मैं टॉपिक क्लियर कराऊंगा 30 नंबर वाला, और उसके अलावा मैं कराऊंगा आपका इंग्लिश का कोर्स कंप्लीट, ठीक है। उसमें पूरा आपको मैं पीडीएफ वगैरह भी सब उपलब्ध कराऊंगा। इसमें article, preposition, conjunction, verb, modal, adverb, tense, finite verb, clause, determiners, prefix, suffix, number, gender, pronoun, जितने मैंने ऊपर टिक किए हैं ना, ये narration, active voice, passive voice, ये वाला पूरा topic, vocabulary, opposite, synonyms, one word substitution, homonyms, ठीक है, read unseen passage, unseen passage और नोट मेकिंग। अब ये जो पूरा पैरा जितना है आपने ये टिक किया, ये एवरी वीडियो लगभग मैंने 100 वीडियो अपलोड किए हैं और उन वीडियो में आप पढ़ भी सकते हैं और उसके साथ उसके क्वेश्चन भी आपको एमसीक्यू भी वहाँ पे लगा सकते हैं जो पुराने एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। तो ये एवरी मतलब हर एक टॉपिक अपलोड है। अब आपका पर डे एक वीडियो आया करेगा यहाँ से। जैन ऑस्टन का क्या है, प्राइड एंड प्रेजुडाइज, तो सबसे पहले आप जैन, जैन ऑस्टन के बारे में जानिए, है कौन, क्या क्या इनके, क्या क्या इनके बारे में आपको पढ़ना है, चार्ल्स डिकेंस कौन है, इनकी पूरे इनके बारे में, इंडियन, इंडियन में अनीता देसाई है, बाय बाय बैकवर्ड, खुशवंत सिंह है, द पोएट्री ऑफ लेडी, इन सब के बारे में एक एक मैं वीडियो अच्छे अच्छे से बना के आपको दूंगा। ये अभी तो आपने देखा फिक्शन है, फिर ड्रामा है, फिर पोएट्री है, ये सब के बारे में एवरी टॉपिक के बारे में आपके जितने ये लेखक हैं सब के बारे में एक मैं जल्दी जल्दी वीडियो बनाऊंगा, सब आपको मैं शीघ्र ही उपलब्ध कराऊंगा, ठीक है। प्रोज है, ठीक है, फिगर ऑफ स्पीच है, तो ये सब के बारे में आपको जल्दी से एक वीडियो उपलब्ध कराऊंगा, ठीक है। तो ये सब, अ, जितने टॉपिक हैं ये आपके अदर अदर सब्जेक्ट हैं, इनके बारे में मुझे जानकारी ज़्यादा नहीं है। मेरा इंग्लिश सब्जेक्ट है तो मैं इंग्लिश के बारे में ये ज़्यादा जानता हूँ, उनके बारे में मैं ही आपको समझा सकता हूँ, उसके बारे में भी आपकी वीडियो आएगी, ठीक है। अच्छा, जो भी ये ग्रामर है ना, जितना भी ये ग्रामर का टॉपिक है, सब ग्रामर जो है आपके, चाहे ये आपका ग्रेड वन हो, ग्रेड टू हो, ग्रेड थ्री हो, सबके लिए काम करेगी ग्रामर। तीसरी चीज़ <clears throat> देखिए, जो कॉमन पेपर है ना उसमें भी ग्रामर आएगी, तो इसलिए ये सबके लिए काम करेगी, ठीक है। इसके बाद ग्रामर के साथ साथ आपको मैं बता दूं कि जो भी और टॉपिक हैं, जैसे कि आपकी हिंदी के टॉपिक है वो मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो आपके जीएस के टॉपिक है, जो आपके मैथ और रीजनिंग के टॉपिक हैं, वो पूरे मैं टॉपिक आपको जो है शीघ्र कराऊंगा। बस आपको करना कितना है, जिसको भी पढ़ना है वो ग्रुप में सबसे पहले ऐड हो जाइए निन्यानवे तिरानवे अड़सठ ग्यारह छियानवे से, ठीक है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे रहा हूं, उस लिंक में आप जाके चैनल को क्या कर लीजिए भैया, सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जितनी वीडियो है ना आपको सब फ्री में उपलब्ध हो जाएंगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।